हेलो दोस्तों, Let'sCrackit की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। New India Samachar magazine का 24वां इशू यहाँ पर जारी हो चुका है। जून 16 से 30 तक का ये इशू आपके लिए मैं लेकर के आया हूँ। टोटल 48 पेजेस थे, 48 पेजेस टोटल काम के नहीं थे। शुरू के 5 पेजेस इंट्रोडक्शन के नॉट इंपॉर्टेंट, 4 pages Covid data not important और साथ ही 18 पेज जो कि योगा से रिलेटेड थे उनको मैंने 5 स्लाइडों के अंदर डाल दिया है। ओके, तो जो इम्पोर्टेंट है वही पढ़ेंगे। मन की बात वगैरह ये सब टॉपिक हमारे काम के नहीं है, इनको हमने छोड़ दिया है। ऑलराइट, तो इसी के चलते देखते हैं कि आगे क्या-क्या चीज़ें हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोके बिना कहीं मत जाना। आ, इसका जो इशू लिया गया था वो लिया गया था Globalisation of Yoga, क्योंकि 21 ऑफ जून जैसा कि आपको पता हो तो वो आ, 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 इसी बीच में पड़ती है, 16 से 30 जून के बीच में, इसीलिए ये जो घटना है यहाँ पर दे दी गई है कि किस तरीके से योगा को ग्लोबलाइज किया गया। एक बहुत ही सॉलिड क्वेश्चन यहाँ से निकलता है योगा का कि योगा का जो इकोनॉमिक इम्पैक्ट है, ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ इकोनॉमिक इम्पैक्ट की, नॉट हेल्थ के क्षेत्र में या आपका मेंटल हेल्थ के क्षेत्र में, इन सब चीज़ों में नहीं, इकोनॉमी के क्षेत्र में कितना बड़ा मार्केट बनने वाला है योगा का, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होने वाली हैं। उससे पहले कुछ थोड़ी सी ब्रीफिंग्स देख लेते हैं जो कि दी गई थी। जैसे दो साइक्लोन आए, एक टॉक्टे और दूसरा यास, साइक्लोन टॉक्टे और साइक्लोन यास यहाँ पर दिखे। तो ये बहुत ही ख़तरनाक हो सकते थे अगर टाइमली इंटरवेंशन और प्रॉपर डिजास्टर मैनेजमेंट इंडिया के अंदर नहीं लिया गया होता। तो इस वजह से बहुत सारी जानें यहाँ पर बचाई जा सकी हैं। तो सभी ने मदद की, इंडियन कोस्ट गार्ड हो, इंडियन नेवी हो, इंडियन आर्मी हो, सभी ने मिलकर के यहाँ पर इन, इन दोनों जो है इससे हमें छुटकारा दिलाया। दूसरा देखें तो यूनाइटेड नेशंस ने यहाँ पर इंडिया का जो फोरकास्ट है वो 7.5% बता दिया है, जीडीपी 2021 में इतनी बढ़ेगी। पहले कहा था इन्होंने 7.3 बढ़ेगी, लेकिन अब यहाँ पर रिवाइज करके कहा है कि 7.5% यहाँ पर बढ़ने के चांसेस हैं 2021 में। ओके, उसके बाद आपको मिलेगा कि world economic situation and prospect report के हिसाब से भी जो इंडिया की जीडीपी है 2022 में 10.1% तक बढ़ने की उम्मीद है। तो ये पॉइंट यहाँ से काम के थे, इनको याद रखिएगा। तीसरी इंपॉर्टेंट खबर हो जाती है कि गवर्नमेंट ने फर्टिलाइजर सब्सिडी जो है वो 140% तक बढ़ा दी है। तो ये मैं एग्रीकल्चर में भी कवर कर चुका हूँ, तो आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। तो खासकर आपका डाई अमोनियम फास्फेट देखते हैं ना, तो डाई अमोनियम फास्फेट का एक कट्टा उन्नीस सौ रुपये का आता था, अब वो आपको बारह सौ रुपये का किसान को पड़ेगा। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट उसके ऊपर सब्सिडी अब ज़्यादा देगी। ओके, तो इस चीज़ को देखते हुए ये काम यहाँ पर किया गया है। ये आखिर सब्सिडी एक सौ चालीस परसेंट तक बढ़ाने की ज़रूरत क्या पड़ी, या फिर आपके कट्टे के प्राइस उन्नीस सौ उन्नीस सौ रुपये क्यों पहुँच गए थे? तो इसके पीछे रीज़न है कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर देखें तो फॉस्फोरिक एसिड है, उन सब के प्राइसेस भी बढ़ गए थे, इस वजह से जो आउटपुट निकल के आया उसके भी प्राइस बढ़ गए, सिंपल सी बात है। दूसरा देखें तो इंपोर्टेड डाइअमोनियम फास्फेट है, उसके भी प्राइसेस पैंतीस परसेंट से बढ़ गए थे, जिसकी वजह से पर कट्टे का रेट बढ़ गया था और किसानों को लेने में दिक्कत आ रही थी। सरकार ने कहा आप लो, हाँ बाकी जो पैसा बचेगा हम देंगे, तो बारह सौ रुपये में लो, सात सौ रुपये सरकार अपनी जेब से देगी। इससे कुछ इशूज़ भी क्रिएट हो जाते हैं, जैसे जैसे आप समझ सकते हैं कि अगर कट्टा उन्नीस सौ रुपये का होता तो अड़तीस सौ रुपये में दो ही कट्टे आते, ओके। लेकिन अभी कट्टा बारह सौ का है तो अब तीन कट्टे आएँगे, तो दो कट्टे चाहिए, अब तीन कट्टे, तो जितना चाहिए उतना यूज़ नहीं होगा, एक्सेसिव यूज़ होगा, ओके। तो ये इशू हमें हमेशा रहता है और, और साथ ही आपको दिखेगा कि गवर्नमेंट का फिस्कल डेफिसिट भी यहाँ पर इंक्रीज़ होने वाला है। उसके बाद देखें तो छः हज़ार रेलवे स्टेशन को फ्री वाईफाई दे दी गई है और यहाँ पर जो छठा बना छः हज़ारवां रेलवे स्टेशन वाईफाई से इक्विप होने वाला बना, वो बना हज़ारी बाग टाउन रेलवे स्टेशन जो कि झारखंड का है। इसी के साथ इसी दिन हमने यहाँ पर जारापाड़ा स्टेशन पर भी लगाई उड़ीसा के, तो ये दोनों स्टेशन साइमल्टेनियसली छः हज़ार पे आपका रेलवे स्टेशन यहाँ पर बने। पहला लगा था मुंबई रेलवे स्टेशन पर और जनवरी 2016 में जब हमने प्रोविज़न शुरू किया था तो ये पहला था। अगली बात करें तो one nation one ration card scheme जो है उसके अंदर 1.5 करोड़ पीपल्स को एंगेज कर लिया गया है। कहने का मतलब ये है कि थर्टी टू स्टेट्स और यूटीज़ में इस समय लागू है। चार स्टेट और ऐसे हैं जिन्होंने अभी इसको एडॉप्ट नहीं किया है, तो उनका जो है एडॉप्शन बढ़ाने की पूरी कोशिश की जा रही है। इन बत्तीस स्टेट्स और यूटीज़ में से देखें तो 1.5 करोड़ पीपल अभी तक यहाँ पर हमारे पास जुड़ चुके हैं। तो one nation one ration card का जो प्रोविज़न है इसका लक्ष्य आपको पता होना चाहिए कि आप किसी भी किसी भी तरीके की जो फेयर प्राइस शॉप है या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू जो शॉप्स बनाई जाती हैं उनसे आप राशन खरीद सकते हो। आपका कार्ड कहीं का भी हो सकता है, लेकिन अब आप राशन कहीं पर भी खरीद सकते हो, तो ये आपको प्रोविज़न मिलेगा। इसके बाद आप देखें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर दिया गया था गोवा रेवोल्यूशन डे के बारे में। तो आपको अगर पता हो कि हम आज़ाद हुए 1947 में, उसके बाद भी अगर आप देखें तो 14 साल और लग गए हमें गोवा को आज़ाद कराने में, ठीक है। गोवा 61 में आज़ाद हुआ। यहाँ पर देखते हैं क्या क्या दिया गया है। यहाँ पर दिया गया है कि आपको वास्को डी गामा यहाँ पर मिलेंगे 1948 में आए, पुर्तगीज़ रूल गोवा के ऊपर एस्टेब्लिश हुआ, ठीक। उसके बाद आपको मिलेगा चार सौ इक्यावन साल तक पुर्तगीज़ ने इंडिया के ऊपर राज किया। सबसे पहले आए, सबसे बाद में गए। 1961 में ऑपरेशन विजय के दौरान इन्होंने यहाँ पर इसको छोड़ा, ओके। उसके बाद आपको मिलेगा कि इंडिया को ब्रिटिशर्स से फ्रीडम मिली 1947 में, पुडुचेरी आज़ाद हुआ फ्रेंच से 1954 में, और गोवा अभी भी रह गया था और उसको हमने 1961 के अंदर जो है वो वहाँ से जो पुर्तगीज़ कंट्रोल है उसको यहाँ पर ख़त्म कर दिया। तो इसमें आपको राम मनोहर लोहिया जी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल मिलेगा। गांधी जी ने भी इन्हें हमेशा सपोर्ट किया कि liberation of Goa very very important है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और पुर्तगीज़ को क्रिटिसाइज़ करने की भी यहाँ पर पूरी कोशिश की गई। इसके बाद कुछ और रिवोल्यूशनरी ग्रुप जैसे कि बनाया गया आज़ाद गोमंतक दल, ये ठीक है, तो इसका नाम याद रखिएगा कि ये किससे एसोसिएटेड है, तो याद रखिएगा कि गोवा, गोवा के लिबरेशन से ये एसोसिएटेड है। Active of free Goa from the clutches of the Portuguese से आज़ाद कराने के लिए ग्रुप बनाया गया था। विश्वनाथ लावंडे मिलेंगे, नारायण हरि नायक मिलेंगे, दत्तात्रेय देशपांडे मिलेंगे, प्रभाकर सिनारी मिलेंगे। तो ये आपसे पूछेगा ये किससे एसोसिएटेड है, तो ये भैया आपका गोवा लिबरेशन से एसोसिएटेड है, याद रखिएगा। उसके बाद आपको मिलेगा जब डायलॉग्स और डिप्लोमेटिक एक्सचेंजेस यहाँ पर काम नहीं किए तो इंडिया ने अपना ऑपरेशन विजय स्टार्ट किया और आप देखेंगे कि दिसंबर 18 1961 में हमें यहाँ पर आज़ादी मिल गई। उसके बाद गोवा आपका जून अठारह, अठारह जून 2021 को पिछहत्तरवीं एनिवर्सरी ऑफ their independence यहाँ पर मनाने की तैयारियों में है। ओके, तो ये चीज़ें आपको मिलेगा कि इस तरीके से चीज़ें चलेंगी। ऑलराइट, उसके बाद आपको एक और हीरो के बारे में यहाँ पर पता लगेगा जो कि इनका नाम आपको मिल जाएगा मेजर राम रघोबा राणे, ठीक है। तो ये बेसिकली इन्होंने मिसाल कायम की 1948 में। 1948 में कुछ जो पाकिस्तानी सोल्जर्स हैं वो पठान लोगों की भेस में आपका कश्मीर में एंटर कर चुके थे और उनका मकसद था कि किसी तरीके से कश्मीर को पाकिस्तान में मर्ज कर लिया जाए, बट ये उनका मकसद सफल नहीं हो पाया। ओके, क्यों? क्योंकि ये जो सिपाही थे ये वहाँ पर उस समय मौजूद थे और इन्हीं की बहत्तर घंटे बिना भूख प्यास के इन्होंने उस चीज़ को यहाँ पर टारगेट बनाए रखा कि मुझे किसी भी तरीके से ये काम होने नहीं देना है। ओके, तो ये पर्सनैलिटी है, थोड़ा सा याद रखिएगा, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत भी नहीं है, बाकी आप पढ़ सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। उसके बाद आपको मिलेगा कि पीएम केयर फंड खोल दिया गया है चिल्ड्रंस के लिए, तो ये स्कीम लॉन्च की गई है जो चिल्ड्रंस यहाँ पर ऑर्फन हो गए हैं कोविड नाइन्टीन के दौरान, जिनके माता और पिता यहाँ पर चले गए हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, उनके लिए यहाँ पर हमने जो है वो फाइनेंशियल, फाइनेंशियल असिस्टेंस देने की शुरुआत की है। तो ये कुछ पॉइंट हैं, याद रखिएगा। ठीक, पॉइंट्स ये हैं कि अगर आपका बच्चा जो है वो 10 साल से छोटा था तो उसको केंद्रीय विद्यालय में या फिर प्राइवेट स्कूल में एज ए डे स्कॉलर यहाँ पर उसका एडमिशन कराया जाएगा और उसका जितना भी खर्चा होगा पीएम केयर फंड से दिया जाएगा। बच्चा अगर 10 से 18 साल का है तो उसको सेंट्रल गवर्नमेंट रेसिडेंशियल स्कूल जैसे कि सैनिक स्कूल, नवोदय विद्यालय, इन सब में एडमिशन दिया जाएगा और इसका खर्चा भी पीएम केयर फंड ही उठाने के लिए तैयार है। ओके, उसके बाद देखेंगे कि अगर 18 साल का बच्चा हो गया है तो उसको एक तरीके का मंथली स्टिपेंड या फिर स्कॉलरशिप देने का प्रोविज़न यहाँ पर रखा गया है। और जब बच्चा आपका तेईस साल का हो जाएगा तो उसको 10 लाख रुपए भी दिए जाएंगे पीएम केयर फंड से। ओके, एजुकेशन लोन भी दिया जाएगा हायर स्टडीज़ के लिए और उस पर इंटरेस्ट पे करेगा पीएम केयर फंड। ओके, साथ ही जो आपका बच्चा है उसका हेल्थ इंश्योरेंस भी कराया जाएगा, पाँच लाख रुपए का health insurance under the Ayushman Bharat और जिसका प्रीमियम पे करेगा पीएम केयर फंड। तो ये पॉइंट याद रखिएगा इस स्कीम के तहत, ठीक है। उसके बाद yoga for holistic development and wellbeing आपको देखने के लिए मिलेगा।
तो मैंने बताया कि पाँच स्लाइडों में मैं अठारह पेजेस को लेकर के आ गया हूँ यहाँ पर। तो जो पॉइंट्स काम किया उनको देखते हैं। जैसे ये सब छोड़िए, ये सब दोबारा रिपीट होगा। ये देखिए, दुनिया को कब रियलाइज़ हुआ इंपॉर्टेंस ऑफ योगा? ये रियलाइज़ हुआ आपका 2014 के अंदर। 2014 के अंदर ये 193 members United Nations General Assembly ने अप्रूव कर लिया कि 21 जून को as a international day of yoga हमेशा के लिए मनाया जाया करेगा। और राइट, तो 21 जून को इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मना दिया गया। और yoga provides a holistic approach of health and wellbeing apart from striking a balance between all aspect of the life. तो पूरी तरीके से इम्प्रूव करने के लिए दुनिया को ये पता चला कि योगा का क्या इंपॉर्टेंस है। इंडिया के अंदर देखें तो योगा की हिस्ट्री 5000 साल पुरानी है। आपको पेंटिंग्स मिल जाएंगी जिसके अंदर योगा के डिपिक्शंस मिल जाएंगे, जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से आपको बताता है कि इंडिया में योगा का प्रेजेंस था। दूसरी तरफ देखें तो अगर आप गूगल सर्चेज़ की बात करें तो लगातार गूगल पर सर्च करने वाली जो चीज़ें हैं उसमें योगा, योगा भी आपको मिल जाएगा कि योगा के सर्चेज़ बहुत ज़्यादा बड़े हैं। 2000 में बहुत कम थे और उससे दुगने होकर के लगभग यहाँ पर आपको दिखेगा कि सर्चेज़ में बढ़ोतरी देखने के लिए मिले। साथ ही योगा का मार्केट देखें तो आपको मिलेगा कि 2027 तक योगा का जो मार्केट है वो आपका 66 billion global yoga market create होने वाला है। इस समय आप देखें 2019 में 37 बिलियन का था और इसमें से सिर्फ 4 बिलियन तो इंडिया के अंदर ही है। तो very very important. Yoga market के अंदर चीज़ें क्या आ जाती हैं, योगा इंस्ट्रक्टर्स आ जाते हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। ओके, साथ ही आप देखें yoga related goods manufacturing industries को बढ़ावा मिलेगा, योगा इंस्टीट्यूट्स को, ट्रेनिंग सेंटर्स को बढ़ावा मिलेगा और as a employment hub create होगा। उसके बाद आप देख सकते हैं कि according to the website state Statista yoga mat worth eleven billion, और आप देख सकते हो कि योगा मैट का अपना मार्केट कितना बड़ा है। तो 11 बिलियन का मार्केट तो योगा मैट्स का है, फिर बाकी जो इक्विपमेंट्स बचे वो अलग बचे कि तो 70 तरह की बेल्ट्स वगैरह ये सब आते हैं ना। उसके बाद आप देखें तो योगा रिसर्च के ज़रिए भी आप यहाँ पर योगा का मार्केट बढ़ा सकते हैं। योगा मार्केटिंग है, योगा एज ए इंडस्ट्री है, yoga for women, women empowerment के लिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनकी हेल्थ के लिए भी ज़रूरी होता है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी और अदर कंडीशंस, ठीक है। एंजाइटी में भी, स्ट्रेस में भी, डिप्रेशन में भी, हार्मोनल इम्बेलेंस, सभी चीज़ों में ज़रूरत होता है, नॉट इवन फॉर वुमेन और मैन के लिए भी इन सब चीज़ों में ज़रूरत रहती है। तो ये सब चीज़ें आपको देख करके चलनी है कि किस तरीके से बढ़ावा मिलेगा। दूसरा देखें तो पिछले पाँच से छः सालों में किस तरीके से काम हुआ है। 2015 में आप देखें तो हमने वर्ल्ड रिकॉर्ड यहाँ पर तैयार किया राजपथ पर दुनिया भर में, दुनिया भर में योगा मनाया गया और इसकी थीम याद रखिए yoga for harmony and peace. फिर आप देखें तो connecting the youth, yoga for health, yoga for peace, climate action. तो हम क्लाइमेट एक्शन के थ्रू भी यहाँ पर वर्क करने की कोशिश कर रहे हैं। योगा फॉर हेल्थ yoga at home. Okay, तो yoga at home Covid nineteen pandemic के दौरान 2020 में ये सब थीम्स दी गई हैं, पिछले छः सालों में क्या क्या किया, तो ऐसा किया। इफर्ट्स टू बूस्ट योगा कैसे किए गए, तो सबसे पहले हमने 1976 के अंदर कंट्री में पहला सेंट्रल योगा रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया। याद रखिए क्रोनोलॉजी में आपसे पूछ सकता है अगर योगा पे मन कर गया क्वेश्चन पूछने का तो। उसके बाद आप देखोगे इसका नाम बदल के कर दिया गया Morarji Desai national yoga institute. और राइट, उसके बाद देखेंगे कि 1978 के अंदर central council for research in yoga and naturopathy establish किया गया। 2003 के अंदर Indian system of medicine and homeopathy जिसका रीनेम उसको रीनेम कर दिया गया as a AYUSH department. Okay, but the real transformation journey 2014 से शुरू हुई जब हमने इस डिपार्टमेंट को कन्वर्ट कर दिया इन द आयुष मिनिस्ट्री, और साथ ही 2014 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको आपका इंटरनेशनल डे के रूप में भी मनाना शुरू कर दिया। ओके, फरवरी 2016 में आपको दिखेगा कि नेशनल बोर्ड बनाया गया for the promotion and development of yoga and naturopathy, right, जिसके तहत आपका जो योगा ट्रेनिंग जो भी अवेलेबल है उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने पर पूरा ध्यान देना है। ओके, तो ये क्रोनोलॉजी में दो तीन पॉइंट है, याद रखिए। 2021 की world yoga international yoga day की जो थीम है वो याद रखिएगा, yoga and yoga for wellness, ये भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद significance of yoga day logo, ये जो लोगो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है इस लोगो का इंपॉर्टेंस आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। इसके बंदे के दोनों हाथ ऊपर की तरफ हैं, okay, which reflects the union of individual consciousness और यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस को शो करते हैं। दूसरा आपको मिलेगा कि माइंड और बॉडी के बीच में हारमोनी को सिंबलाइज करने की कोशिश यहाँ पर की गई है। तीसरा मिलेगा जो पत्तियाँ यहाँ पर आपको दिख रही होंगी, this is the brown leaves and ऊपर आपको मिलेगा ग्रीन लीव्स। तो जो ब्राउन लीव्स हैं ये दिखाती हैं अर्थ एलिमेंट्स को, जो ग्रीन लीव्स हैं वो दिखाती हैं प्रकृति को, और जो आपका ब्लू रंग है जिसका ये बना हुआ है ये दिखाता है आपको फायर को। तो ये उल्टा हो गया, ठीक, ये फायर को दिखाता है, याद रखिएगा, वाटर को नहीं दिखाता। ऑलराइट, फिर आपको सन दिखेगा जो कि एनर्जी एंड इंस्पिरेशन को दिखाने की कोशिश करता है। लोगो रिफ्लेक्ट करता है harmony and peace for humanity which is the essence of yoga. उसके बाद आपको मिलेगा बस इतना ही योगा के अंदर काम का था, बाकी सेम चीज़ें। कई बार तो इन्होंने यही लिखा था कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको अडॉप्ट किया इंटरनेशनल योगा डे के रूप में। स्मार्ट सिटी मिशन की बात कर लेते हैं। ओके, तो स्मार्ट सिटी मिशन के अंदर बात करें तो एक लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो स्मार्ट सिटी मिशन है वो आपका 2016 में शुरू किया गया था, और याद रखिएगा कि महाराष्ट्र में पुणे से शुरू किया गया था। आयुष्मान योजना के बारे में पूछ लिया था आपसे कि कहाँ से शुरू की गई थी, ठीक है, तो इसी तरीके से याद रखिएगा कि पुणे से ये शुरू किया गया था। और हमारा मकसद क्या था? हमारा मकसद था क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करना, ईज़ ऑफ लिविंग प्रोवाइड कराना। और राइट, तो ये काम हमारा इसके अंदर था। स्मार्ट सिटी कैसी होती है? तो स्मार्ट सिटी ऐसी होती है जहाँ पर रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी हो, हाई स्पीड इंटरनेट हो, बिल्डिंग्स बहुत अच्छी हों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के थ्रू जो है वो आपकी लाइफ ईजी, चीप और State of the art health and education facilities available होनी चाहिए। आपको देखने के लिए मिलेगा कि the way people talk about smartphone, smart TV, smart cars, smart way, ठीक है, या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, ये सब चीज़ें यहाँ पर होनी चाहिए। नई नई टेक्नोलॉजी जो भी आती जा रही हैं, ग्रीनरी भी होनी चाहिए, ऐसी बात नहीं है। ओके, बेसिक एमिनिटीज़ ये मिल जाएगा, basic availabilities, amenities available in the cities, infrastructure, health, education का अच्छा होना चाहिए, पानी की सप्लाई चौबीस घंटे होनी चाहिए, बिजली की सप्लाई चौबीस घंटे होनी चाहिए, सिक्योरिटी होनी चाहिए, ओके, ग्रीन एनवायरनमेंट होना चाहिए, गुड गवर्नेंस होना चाहिए, आईटी कनेक्टिविटी एंड डिजिटाइजेशन होना चाहिए, गार्बेज डिस्पोजल का पूरा प्रबंध होना चाहिए, साथ ही ट्रांसपोर्ट जो है वो पब्लिक होना चाहिए। और राइट, उसके बाद आपको मिलेगा कि अफोर्डेबल हाउसेस भी होने चाहिए, specially for the poor also. उसके बाद कोविड नाइन्टीन के दौरान हमने बहुत कुछ किया है। अ, ए, ए, आपका जो ये मिशन है स्मार्ट सिटी मिशन को इम्प्रूव करने के लिए हमने कंट्रोल रूम्स बनाए स्मार्ट सिटीज़ के अंदर कोविड नाइन्टीन को टैकल करने के लिए। उसके साथ कुछ और इनिशिएटिव्स भी लिए गए, जैसे, अ, अ, जैसे हम, अ, अ, दो इंडेक्स लॉन्च करते हैं, पहली है ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स और दूसरी है म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स। इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो आप जो है क्या करिएगा कि सर्च मार लीजिएगा, चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद 114 सिटीज़ का परफॉर्मेंस यहाँ पर एवोल्यूशन किया जाता है, तो हर तरीके से एवोल्यूट किया जाता है कि काम ढंग से हो रहा है या नहीं हो रहा। उसके बाद मिलेगा आपको Indian smart city fellowship and Indian smart internship programme भी चलाए जाते हैं 2018 से। तो, अ, ये सब चीज़ें मिलेंगी। इस स्मार्ट सिटी वेबसाइट भी यहाँ पर डिज़ाइन की गई है और साथ ही आपको climate smart city assessment framework भी मिलेगा, जो कि 100 स्मार्ट सिटीज़, अ, में लॉन्च किया गया है अक्रॉस द कंट्री, ताकि उनकी जो मॉनिटरिंग की जाए और देखा जाए कि सस्टेनेबल और बेटर तरीके से सिटीज़ काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। उसके बाद मिलेगा ये सब जो हमारा हेल्थ, अ, अ, स-, अ, आपका, अ, स-, अ, स्मार्ट सिटी का जो मिशन है, इसकी शुरुआत जो हुई वो आपकी गुजरात से हुई। गुजरात 2007 की बात कर रहा हूँ। 2007 में नरेंद्र मोदी जी वहाँ के, अ, जो है वो चीफ मिनिस्टर थे और उन्होंने प्रपोज़ किया Gujarat in, international financial tech city, जिसको गिफ्ट सिटी कहा जाता है। ओके, 2007 में ये प्रोग्राम यहाँ पर शुरू हुआ और 2011 में ये बनकर के तैयार हो गई। साबरमती रिवर पर है अहमदाबाद के अंदर। इंडिया की पहली स्मार्ट सिटी है और इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। 6 लेन है और 4 लेन के थ्रू ये सब, अम, आसपास के एरिया से कनेक्टेड है। ओके, मेट्रो भी यहाँ पर है। चौबीस बाई फोर आपको बिजली, पावर, टेलीकॉम सर्विस मिल जाएंगी, जो मैंने आपको पीछे बताया। तो, अ, इस तरीके की सिटीज़ हमें यहाँ पर क्रिएट करनी है। एग्जाम्पल के तौर पर गिफ्ट सिटीज़ को याद रखिएगा। अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं जो कि आपको बताता है इमरजेंसी के बारे में। इमरजेंसी लगाई गई और, अ, इमरजेंसी लगाई गई तो उस समय आपको पता हो तो किस तरीके से, अ, डेमोक्रेसी का हनन किया गया, उसको लेकर के थोड़े से मुद्दे यहाँ पर दिए गए थे। और right, when the country realise the importance of the democracy, तो डेमोक्रेसी का कितना इंपॉर्टेंस है ये हमें इमरजेंसी के दौरान पता लगा और उसी चीज़ को डिस्कस करने की मैं यहाँ पर कोशिश करता हूँ। अभी आर्टिकल क्यों दिया गया है, क्योंकि 25 जून को यहाँ पर इमरजेंसी लगाई गई थी और, और 25 जून अभी आने वाली है आपकी। ओके, और तो इसी चीज़ के ऊपर यहाँ पर आपका था। अब अब इमरजेंसी को एट ए ग्लांस यहाँ पर देख लेते हैं जो कि इसके अंदर दिया गया था। हुआ क्या था, इमरजेंसी इम्पोज की गई थी मिडनाइट ऑन जून 25, याद रखिएगा, और 1975 के अंदर। और 26 जून की अगर हम बात करें तो सभी पूरी कंट्री ने रेडियो पर सुना। और याद रखिएगा कि internal disturbance was the cited the reason behind the emergency. तो इमरजेंसी के पीछे जो रीज़न बताया गया वो इंटरनल डिस्टर्बेंस बताया गया। उसके बाद देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन में आपका 22 जुलाई को अमेंडमेंट किया गया, थर्टी एट्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, और उसके बाद आपकी जो राइट टू जुडिशियल रिव्यू की पावर थी वो कोर्ट से छीन ली गई। और उसके बाद आप देखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर के अपॉइंटमेंट होने पर कोई भी जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता, कोर्ट में ये बात कह दी गई थी। चालीसवां संशोधन हुआ, इकतालीसवां हुआ, बयालीसवां लैंडमार्क अमेंडमेंट यहाँ पर किया गया। और बयालीसवें अमेंडमेंट के द्वारा आपको पता चलेगा कि बहुत सारी चीज़ें बदली गई। उनमें से एक थी कि डायरेक्टिव जो प्रिंसिपल्स हैं स्टेट पॉलिसी, उनको ज़्यादा वरीयता दी गई फंडामेंटल राइट पर, यानी इंसान को उसके फंडामेंटल राइट से डिप्राइव कर दिया गया, उनको बैक फुट पर डाल दिया गया। बात समझ में आई। उसके बाद जब इमरजेंसी इम्पोज की गई तो उसके बाद पार्लियामेंट में धमाल हुआ। धमाल होने के बाद अगर धमाल ना होता तो इमरजेंसी छः महीने से और एक्सटेंड हो जाती। ऑलराइट, तो इस तरीके से इमरजेंसी को यहाँ पर रोकने की कोशिश की। टोटल 21 मंथ तक इमरजेंसी यहाँ पर चली। 1977 में इमरजेंसी यहाँ पर लिफ्ट कर ली गई और उसके बाद देखने के लिए मिलेगा कि Morarji Desai was sworn as the new prime minister of the India, उनको बनाया गया। और राइट, और फिर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट यहाँ पर लाया गया और उसके जरिए सुधार किए गए जो जो कमियाँ यहाँ पर की गई थी। ओ सॉरी, फोर्टी फोर्थ, ठीक है, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट यहाँ पर लाया गया और जो सुधार करने थे वो सब किए गए। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि ऑलराइट, ये है। फिर बहुत सारे लीडर्स का यहाँ पर आप देखेंगे कि अरेस्ट भी हुए, उनको जेल में भी यहाँ पर डाला गया इंटरनेशनल डिस्टर्बेंस के नाम पर जो आपका ये काम किया गया था। ओके, तो ये आर्टिकल इतना था। इसके बाद आप पॉलिटी से इमरजेंसी के प्रोविजंस को पढ़ सकते हो। उसके बाद आपको मिलेगा इनके बारे में, क्योंकि ये जून 28 को पैदा हुए थे, हालांकि इनकी डेथ भी हो चुकी है। मैं बात कर रहा हूँ पी वी नरसिम्हा राव जी के बारे में, और इंडिया के बहुत ही इम्पोर्टेंट प्राइम मिनिस्टर ये यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। इनके थोड़े से वर्क हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे। नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर थे, 1991 के अंदर यहाँ पर आए और कंट्री को बहुत कुछ दिया, ग्रोथ के क्षेत्र में भी, इकोनॉमी में भी और फॉरेन पॉलिसी में भी बहुत ही अच्छा वर्क किया। हम सब कुछ डिस्कस करेंगे जो भी हमारे काम का हो सकता है इनके बारे में। ओके, तो इसी स्लाइड के ऊपर ही डिस्कस करता हूँ मैं आपसे। तो इनके जो वर्क की अगर हम बात करें तो वर्क के क्षेत्र में इन्होंने ये जब प्राइम मिनिस्टर थे उससे पहले ये बेसिकली आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर होते हुए इन्होंने लैंड रिफॉर्म्स किए आंध्र प्रदेश के अंदर। साथ ही इन्होंने लाइसेंस राज को भी ख़त्म करने की कोशिश की और रेड टेपिज्म जो कि इंडियन इंडियन इंडस्ट्रीज़ को हर्ट कर रहा था, उस चीज़ को भी यहाँ पर इन्होंने ख़त्म किया और इंडियन इंडस्ट्रीज़ को बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव बनाने की पूरी कोशिश की। उसके बाद आप देखेंगे 1991 के अंदर सेबी एक्ट, सेबी एक्ट इनकी ही बदौलत से यहाँ पर आया। सेबी एक्ट ऑफ 1992 इन्हीं की वजह से यहाँ पर आया। और साथ ही आपको मिलेगा कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जिस पर अभी तक कंप्यूटर बेस्ड ट्रेडिंग नहीं होती थी, अब वहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड ट्रेडिंग भी शुरू हो गई। बात समझ में आया। पंजाब के अंदर टेररिज्म की जो रूट्स थे उनको इन्होंने ख़त्म किया। इन्होंने सेपरेटिस्ट जो मूवमेंट वहाँ पर चल रहे थे उन सभी को ओके ख़त्म किया वहाँ पर। ओके, उसके बाद आपको मिलेगा कि एक आपने पॉलिसी सुनी होगी लुक ईस्ट पॉलिसी, जिसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने आकर के एक्ट ईस्ट पॉलिसी कर दिया। तो वो जो आपकी लुक ईस्ट पॉलिसी थी वो इन्हीं की देन थी, ठीक है। तो पीवी नरसिम्हा राव जी की देन थी और इन्होंने इनके ऊपर दो कमिटीज़ भी बनी थी और साथ ही LPG reforms, the famous LPG reforms यही थे वो, ठीक है। इन्हीं के समय में आया और इन्हीं का ही जो दिमाग उनके पीछे यहाँ पर दिखेगा आपको कि किस तरीके से इन्होंने ये सब काम किए। तो इतने सारे वर्क किए, इंडिया को एक ग्लोबल पोजीशन पर ले जा कर के खड़ा किया, इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन किया पूरे इंडिया का, और जिसकी वजह से आज ऐसी सिचुएशन हमें देखने के लिए मिलती है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा इतना पॉइंट। उसके बाद आपको मिलेगा कि उनतीस जून को ही हम मनाया जाता है नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे। और आपने अगर इनका नाम सुना हो प्रशांत चंद्र महालनोबिस, ओके, तो इन्हीं के जो वर्क हैं उन्हीं को देखते हुए 2007 से हम यहाँ पर ये जो आपका बना रहे हैं नेशनल डे। ओके, तो ये बॉर्न हुए थे कलकत्ता के अंदर, ये सब इनकी हिस्ट्री दी हुई है। He is well known for developing a technique for large scale sampling surveys. Under the technique the survey is done through the random sampling for the large population. Large population को आ, आ, किस तरीके से सर्वे किया जा सकता है उसके ऊपर इन्होंने आ, ये सब मॉडल्स तैयार किए। और राइट, उसके बाद आपको मिलेगा on the basis of this data various schemes और पॉलिसीज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फॉर्मुलेट की। Okay, new techniques of estimated the acreage and किस तरीके से क्रॉप यील्ड को नापा जा सकता है, ये सब इन्होंने यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश की। और साथ ही मिलेगा कि बंगाल में जूट की जो खेती थी नाइनटीन सेवन, 1937 में, उसको भी इन्होंने यहाँ पर एस्टिमेट करने का पूरा जो है वो चांस दिया। इसीलिए हम नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाते हैं। तो इतना याद रखिए, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद देखें यहाँ पर आप तो एक हूल दिवस मनाया जाता है। ये हूल दिवस आपको मिलेगा 30 जून को मनाया जाता है। और राइट, तो आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंदर हम इसको देखने वाले हैं। आपको पता हो तो अठारह सत्तावन की क्रांति हुई, लेकिन उससे दो साल पहले ही यहाँ पर उससे भी बड़ी, उससे बड़ी नहीं कह सकते, मतलब एक ऑर्गेनाइज्ड जो क्रांति है वो यहाँ पर हुई, जिसको कहते हैं द संथाल रेवोल्यूशन। आपने पढ़ा होगा द संथाल अपराइजिंग। ओके, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा उसके बारे में। यहाँ पर बताता हूँ थोड़ा सा। 1857 का जो विद्रोह हुआ वो तो हुआ ही, वो तो सभी को पता है, लेकिन उससे दो साल पहले 30 जून एटीन फिफ्टी फाइव को यहाँ पर एक और अपराइजिंग यहाँ पर हुई, जिसको कहते हैं द संथाल ट्राइबल अपराइजिंग। उनके राइट्स, अपने राइट्स के लिए वो यहाँ पर लड़ रहे थे और झारखंड का इलाका था। झारखंड में इसी वजह से हमने संथाल परगना नाम का एक जो जगह है वो भी यहाँ पर क्रिएट की है। अब ये जो हूल डे है, इसमें हूल का क्या मतलब है, तो संथाली लैंग्वेज में हूल का मतलब होता है रिवेलियन, और इसके लिए आपको मनाया जाता है याद करने के लिए कि हमने भी ऐसा कुछ किया था। तो नाइनटीन एटीन फिफ्टी फाइव के रेवेलियन को याद करने के लिए हूल दिवस यहाँ पर मनाया जाता है और ये आपको मिलेगा। कार्ल मार्क्स ने खुद भी कहा था, कार्ल मार्क्स ने संथाल रेवेलियन को कहा कि इंडिया का पहला ऑर्गेनाइज्ड मास रेवोल्यूशन है। अपनी book notes on Indian history के अंदर उन्होंने इस बात को साफ-साफ कहा है। ऑलराइट, तो ये सब पॉइंट मिलेंगे। साथ ही ये जो साइड में नाम लिखे हुए हैं, ये नाम है सिधो, कातू, चंद एंड भैरव। तो ये सब आपको मिलेंगे कि ये चार भाई थे और इन्होंने संथाल रेवोल्यूशन में भी अच्छा वर्क किया, इनका नाम याद रखिए। साथ ही मोस्ट इंपॉर्टेंट इनको भी याद रखिएगा, फूलों का नाम याद रखिए और झानों का नाम भी याद रखिए। ओके, तो ये जो दोनों सिस्टर्स हैं, ये दो, दोनों सिस्टर्स थीं और संथाल रेवोल्यूशन में फुल्ली इन्वॉल्व ये यहाँ पर थीं। ओके, तो इनका नाम मत भूलना, क्योंकि जब आपसे वुमेन का रोल पूछता है, इंपॉर्टेंस पूछता है क्रांति में, तब आप सिर्फ बड़े-बड़े ही नाम लिखते हो, जैसे रानी लक्ष्मीबाई का नाम लिख दिया, ओके, तो वो तो है ही, लेकिन इनका नाम लिखोगे तो अलग अलग से इंप्रेशन जाएगा। ओके, तो इन, इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए थोड़ा-थोड़ा याद रखने की कोशिश करो। या फिर पीटी में आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि आपने फूलों और झानों का नाम सुना होगा, ये किससे एसोसिएटेड है, बताइए कौन से अपराइजिंग से एसोसिएटेड है। तो कोहरा ही कोहरा हो जाएगा चारों तरफ अगर याद नहीं रखोगे तो। याद रखना इस चीज़ को। ये हमारा एंड ऑफ द स्लाइड है, इतना ही काम का था, कुछ भी मैंने एक्स्ट्रा लॉन्च करने की कोशिश नहीं की जो कि मैगजीन में दिया गया था, सब कुछ पढ़ाया है। और कोविड नाइन्टीन का डाटा इधर कर दिया। मोदी जी के सात साल हो गए थे, उन्होंने क्या किया वो भी मैंने इसमें नहीं पढ़ाया है। क्यों? क्योंकि दो तीन महीने, सॉरी, दो तीन अंक पहले, शायद इक्कीसवां अंक था, वो पूरी मैगजीन इसी साथ इस, इसी बात के ऊपर थी कि सात साल गुजर गए हैं, हमने क्या किया है। तो पूरी मैगजीन पढ़ी है, अब इसको पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, इतना ही काम का है। Thanks for watching, take care.